नमस्कार, Live Bihar देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। आपको बता दें, जब लोकसभा चुनाव के नतीजे 4 जून को आए थे तो उसके बाद यानी कि 6 जून को बिहार BJP के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने ये बयान दिया था कि हम लोग 2025 का चुनाव मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में लड़ेंगे। और ये बयान जो है वो सम्राट चौधरी का दिया हुआ था। लेकिन अब पार्टी ने जो कहा था उसी के बाद केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे जो है दूसरे बोल बोलते हुए नजर आ रहे हैं। उनका कहना है कि वो चाहते हैं कि 2025 का जो चुनाव है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बिहार में लड़ा जाए और इस बार अगर सरकार एनडीए की बनती है तो वो भी BJP के द्वारा ही बनाई जाए। इसके साथ ही आपको बता दें, जहां एक तरफ अश्विनी चौबे का ये बयान बिहार की राजनीति में खलबली मचा रहा है तो राजद भी इस पर चुटकी लेने से पीछे नहीं हट रहा। राजद का कहना है कि जेडीयू के साथ जो है वो BJP छल कर रही है और हमेशा ही BJP का यही चरित्र रहा है कि जब तक उनको ज़रूरत होती है तब तक वो अपनी पार्टी में लोगों को रखते हैं और जब ज़रूरत ख़त्म हो जाती है तो उसको पार्टी से बाहर निकाल देते हैं। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के दो दिन बाद ही यानी कि 6 जून को डिप्टी CM और बिहार BJP के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने कहा था कि नीतीश कुमार बिहार के नेता हैं, हम 2025 का चुनाव नीतीश के नेतृत्व में लड़ेंगे। अब पार्टी लाइन लेंथ से अलग पूर्व केंद्रीय मंत्री और बिहार BJP के सीनियर लीडर ashwini choubey ने कहा है कि 2025 में BJP के नेतृत्व में बिहार में सरकार बननी चाहिए। दिल्ली में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा है कि बिहार में हमारा दायित्व बनता है, BJP के नेतृत्व में एनडीए की सरकार बननी चाहिए। इसके लिए जो भी तपस्या और बलिदान करना होगा हम करेंगे। BJP के पूर्व सांसद के इस बयान से बिहार में एनडीए गठबंधन को लेकर सवाल उठने लगे हैं और इस बार राजद भी पीछे नहीं हट रहा। ऐसे तो राजद की अगर हम बात करें तो हमेशा ही चुटकी लेते हुए नजर आते हैं राजद के नेता और कार्यकर्ता, और इसी पर अब चुटकी लेते हुए इजाज अहमद जो कि आरजेडी के प्रवक्ता हैं वो भी नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा है कि जेडीयू के साथ छल हो रहा है। जहां एक तरफ सम्राट चौधरी और बिहार के डिप्टी CM जो हैं उन्होंने ये कहा था कि नीतीश कुमार हमारे नेता है और हम नीतीश कुमार के नेतृत्व में ही 2025 का चुनाव लड़ेंगे और इसके पहले भी हमने BJP ने जो है नीतीश कुमार के नेतृत्व में चुनाव लड़ा है, तो दिक्कत आखिरकार कहाँ है। इस बार अगर लोकसभा चुनाव के नतीजे की बात करें तो जहां BJP 17 सीटों पे चुनाव लड़ रही थी और जेडीयू 16 सीटों पर, लेकिन जेडीयू की परफॉर्मेंस की बात करें तो 12 सीटें लेके आई थी जेडीयू, जिसके वजह से कहीं ना कहीं BJP का जो बोल सकते हैं दायरा था और BJP का वर्चस्व था वो कम होता हुआ नजर आया है, क्योंकि जेडीयू ने परफॉर्मेंस बहुत अच्छी की थी। 40 सीटों में से 12-12 सीटें BJP और जेडीयू ने लाई, जहां एक हम यानी कि जीतन राम मांझी और 5 सीटें लोजपा यानी कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास ने अपने खाते में लाई थी। तो लगभग तीन तीस जो सीटें थी वो इस बार एनडीए के खाते में आई और 10 सीटों में अगर हम बात करें कांग्रेस, आरजेडी और एक निर्दलीय प्रत्याशी ने जीत हासिल की थी। अब ashwini choubey का ये बयान बिहार की राजनीति को कैसे बदलता है और क्या सच में जेडीयू के साथ छल हो रहा है, ये देखना तो लाजमी रहेगा। आप बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।